अम्रित सर जिसे पंजाब के पवित्र सहर से भी जाना जाता है आज के इस वीडियो जो हम आपको बताने वाले अम्रित सर के खुपसूरती और इतिहास से जूड़ी रोचक बाते जहां जहां पे आप घूम सकते हैं जब भी आप ट्रैवल करने जाते हैं तो पांच ऐसे जगह जहां पे बहुत ही सुन्दर तरीश से है और जब भी आप अम्रित सर जाते हैं तो आपको गोमना चाहिए सबसे पहला आप देख सकते हैं ये एरपोर्ट है अम्रित सर का जो की एरपोर्ट के सारे आप जा सकते हैं फ्लाइट की तवारा या फिर आप रेलिवे स्टेशन से ट्रैन से भी जा सकते हैं एरपोर्ट से सीटी की दूरी एक गार किलोमेटर की है और ट्रैन से अगर आप जाना चाहे तो गोल्डन टेमपल की दूरी तीन किलोमेटर की दूरी है सबसे पहला अस्थान जो होता है दोस्तों वो होता है सुवरन मंदिर golden temple जिसे कहते हैं आप देख सकते हैं यह golden temple का अधभूत नजारा है जो की पूरी तरीके से सजा दिया जाता है और चारो तरब से आपको वाइट वाइट मिलेंगे और बीच में जो है वो तलाब के बीच में मंदीर है जहां पे लोग पूजा अर्चना करते हैं पूरी तरीके से यहां जब भी आप जाते हैं तो आपको बताते हैं होटल का सुईधा 500 से लेकर 5200-300 जिस तरीके से आपका बजट है उस तरीके से आप रुख सकते हैं और यहाँ पर आप खाना पीना जरूर खाए, चुकि यहाँ का खाना बहुत ही स्वादिस थोटा है, और काफी संख्या में लोग यहाँ पर घुमने के लिए जाते हैं, एरपोर्ट से 13 किलोमेटर की दूरी पर पड़ेगा, अगर आप रेलवी स्टेसन से आना चाहता है, तो जालिया वाला बाग हत्याकान, जो कि इसी के बगल में है, जश्ट नेरेष्ट में है, जैसी आप यहाँ से एकजिट होंगे, तो सामने वाला आपको मिलेगा जालिया वाला बाग हत्याकान, जो कि दस कदम आगे है, जश्ट इसके बगल में है, यहाँ पर जालिया वाला ब वो सब कुछ आपको यहाँ पे दिख जाएगा और यह market है जहाँ पे आप गुम सकते हैं मैन रूट में है तो यहाँ पे भी जो है गुम सकते हैं जालिया वाला बागत्यकान तो जश्ट बगल में है golden temple का कोई आपको दूर नहीं जाना पड़ेगा और बागा बोडर तीसरा जो अस्तान होता है दोस्तों वो होता वागा वोडर जो कि golden temple से लगबग 30 km की दूरी पे है जो कि आपको भारत पाकिस्तान की सीमा पे मिलेगा golden temple जहाँ पे प्रेड होती है और लाखों की संख्या में यहाँ जो है लोग पहुंचते हैं देखने के लिए प्रेड में काफी का स्विधा नहीं है तो आप ओटो विगेरा ले सकते हैं जो कि golden temple से आपको हमेशा कैव विगेरा बसे विगेरा मिल जाएंगी 120 रुपया आना जाना लगेगा ओटो में अगर आप बस में लेते तो 200 सम्थिंग पड़ता है तो यहाँ पे साम को ही खुलता है तीन बजे के बाद जो है पांच बजे यह समाप्त हो जाता है तो यह आप देख सकते हैं वागा बोडर जो कि आपको टाइमिंग वहां से मिल जाएगा किस तरीके से है चोथा जो अस्तान है दोस्तों वह आप यहां से जा सकते हैं यह देखिए यहां प्रेड हो रहा है तो यह कापी पूंदर लगेगा आप देखे तयार हुआ है तो अब यहां पे चालू भी होगा तो यह बहुत ही सून्दर लगता है यहां पहुत ही अच्छा लगता दूसरी और पाकिस्तान पहली और हिंदुस्तान चोथा जो अस्तान है दोस्तों वो है गोविनगर किला जो की आपको सीटी से कुछी दूरी पी है तो यहाँ पे भी आप गुम सकते हैं जो की पूराना किला है ये पूरी तरीके से बहुत ही बड़ा किला है तो यहाँ पे गोविनगर किला भी काफी संक्या में लोग जाते है तो यहाँ भी आप घुम सकते हैं और चोथा पांचवा जो अस्तान है दुगर्निया मंदिर है जो कि रिल्वी स्टेशन के जश्ट नेरिष्ट में आपको मिल जाएगा तो यह 4-5 जगा आप घुम सकते हैं साथ में यहाँ पे अमरित सर में आप जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं मार्केट कर सकते हैं यहाँ का कूर्ता पजामा देख सकते हैं तो यह सारी चीज़ें आप घुम सकते हैं पांच सबसे अच्छे जगा है जो कि अमरित सर का आसा है वीडियो आपको पसंद आएगा चैनल को सब्सक्राइब कर लें चैनल को सब्सक्राइब कर लें थांकियो सो मच पर वाज़ें